अग्याइब नमस्कार दोस्तों मैं सोनू आप सभी लोग फिर से माई ओनेस्ट हेल्प में स्वागत करता हूं आज कि जो कलास होगी आप लोगों के बीच में वह से लोगीजम का सेकेंड कलास होगी और आज इस कलास में हम लोग देखेंगे कि जो आप लोग का अगर आप मिसकर लिएक अच्छी तरह से निकाल के दिखा देता हूं सिखा लेता हूं उसके बाद प्रकोशन पर हम लोग चलेंगे तो चलते हैं आज की जो कलास है आप लोग को स्टेट्रा दोवरा समझाना चाहता हूं कि आप लोग को मैं स्टेट्मेंट जदू है अगर आप लोग को दिखांगे कि इस तरह निकालना है अगर आप लोग को देखके ही एंसर मालक के अराम से कुछ ही सकेंड़ों में निकल जाईएगा वहाँ पे बस आप लोग को ध्यान देना की कंकुलूज शिकना आए तो चलते हो आप लोग की दोर्ड़ा दिखाते हैं पुझे सीटार्ट होग था अब वह ज Après उस जुझ ज्ञांपल को समझाता हूं कि इसका के से निकालना है तो चलते हैं आप लोग见 अगर मांदे आ छी हफिरेंट अब नोड़ों का दिया हुआ है एक कुछ मचली जली याम है कुछ मचली आम है कुछ आम घोड़ा है इसका हम लोग conclusion निकालेंगे इसका निसकर्ष निकालेंगे तो आप लोगों को मैंने जब सैलोगीजम का पहला class हुआ था सैलोगीजम का जो पहला आजी आप नहीं हो जोस्तों आपनों के सामने statement लिखता हूं उसका conclusion क्या क्या होगा मैं निकाल के आप लोगों को दिखाता हूं कि conclusion क्या क्या होगा तो चलते हैं statement पे आपका यह statement दिया हुआ है हमने आप लोगों को जो सैलोगीजम को पहला class हुआ था उसमें आप लोगों चार statement बताया था चलिए उस पर थोड़ा ध्यान दे लेते कि चार statement क्या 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 बताया था था कि sum A is B इसका figure मैंने इस तरह बनाया था यह और B का किसरा था नो का नो यह इज बी इसका figure इस तरह बनाये थे और चोथा था आपका sum not sum A is not B इसका figure इस तरह समझाये थे कि यह और यह B है इसका figure मैंने इस तरह समझाये था फिगर आप लोग देख लिए अब चलते कि इसका statement जो इसका statement आप लोग की से conclusion क्या था आप लोग को conclusion निकाल की सिखाए और चार से पांच को अगर आप लोग ध्यान से देख लेते हैं तो आप लोग को ध्यान देना कि मैंने जो statement बताया था जो समझाये तो figure को अगर आप लोग ध्यान में रख लिजेगा तो को सौल राम से कर सकते हैं तो चलते हैं इसा figure बनाते हैं कि मैंने बोला यहां पर क्या लिखा हुआ कि सभी आम जो है फाल है आपका इसका कैसे figure बनेगा कि सभी आम पहले आप लेंगे यहां पर आम लेंगे इ बतला है मतला संवी आम जो है ओ क्या है मतला आम जो एक किसके अंदर है कि अंदर हैं फुल के अंदर है कि नहीं है उसके पके बतल निकालना नहींatori मतले यहां पर आप लोग इसलिए suck आप लोग शीख सके हैं और एक्जाम में सिर्फ फिगर बनाकर यहीं पर एंसर देख आपका इस तरह श्रेटमेंट दिया वह रहेगा यहां फिगर बनाना और आपका ऑप्सन दिया वह रहाएगा ठीक मारना और एंसर देकर निकलना आए इतना आप लोगो करना नहीं कि मैं आपनोंगे बस आप लोगो शिखाने के लिए में बता रहा हुं विए इसका क्या क्या होगा ओ लिखते हैं इसका क्या क्या होगा हुआ चलते हैं यहां पर सभी आ Chief में बताया कि है। सम और और सम का बताएं थे आप लोगों तो यहां पर भी आई है कि देखिए सभी आम और फल में चलते हैं कि सभी आम जो क्या है फल यहां पर भी लिखा कि सभी आम जो है फल है सभी आम यहां पर देखें जो हे और पुल का है Зबीर पूर हिस्सके आपका है 구독 फूल का है पूर हिससे नहीं से नहीं समझें आप लोग आप पर दिखाते हैं जैसे यहां पर आपको क्या लिखे दिखाएं कि सभी आम क्या फॉल है मत्द आम जो है माल लिए ये आपका घर किसका घर है फॉल का है तब फॉल के अंदर आम है ने यहां पर क्या होगा है कि सभी आम फॉल है उसी तरह फूल जो है पुरा घर जो बहार का घ किसे कि ही आम हैंत। ओं है और प्फुल यह लिख लिए आम का उसके सब्सकर हो गाँ गयां कने का बसमे सब्सक्ति हैं94 मतब फूल के अंदर फूल है यहां पर दिखाओ सभी फूल क्या फूल है यहां से प्रूब कर दिखाते हैं अब लोगों को कि देखिए आप चलते हैं फिर उपर से चलते हैं आम रुखल के बीच में सम कत्वड़ा आप लोग इस statement को देखने से पहले आप लोग नॉट्स निखाना चाहता हूं कि यह आपके दो कंकुलूजन लिखने पर और पलास सम का परियोग करते हैं यह पॉइंट नॉट्स कर लिजेगा यह पहला पॉइंट होगा दूसरा पॉइंट है नीचे से उपर लिखने पर सिर्फ सम का परियोग करते हैं यह आपका नॉट्स हो गया है बहुत इंपॉर्टन पॉइंट है बहुत इंपॉर्टन स्वाल रखिएगा देखिए यहां पर मैंने क्या पताया कि उपर से नीचे लिखने पर और सम का लिखते हैं तो देखिए तो आम और फल में क्या बीच है तो कुछ आम जो है फल है जिसे फल के घर में आम है यहां पर तो कुछ आम फल का कुछ हिस्सा आम घेरा हुआ है यहां पर आम फल का यहां है प्रविस्सा में आपर 2 रहें और फल के घर में आगी पेले फल का था इस में से आम आकर परवैस्थ प्रवैसर कर गिया है तो फल का जो कुछ रिच्सा ही आम हो जाएगा कुछ आम फल आप यहां पर नीचे हो गया ओपर से लिखें गया आप देखिए आम और फुल के बीच में लिखाते हैं तो पुरा घर किसका है इस त्रह ली सकते हैं कि कुछ आम फ़ल हो ईसको इस तरह लिखेंगे फृष आम कुछ आम जो है कुछ आम फूल को इसके बाद आम फ़ल और फ़ल के उसके बीच करद और फॉर और फॉल के बीच कुल है इसी मैं से फ़ल आपर भी बठा हुआ है हिंद गरके Kenneth यह भी हिस्सा होगा कि कुछ फ्ल फूल फूल का है, कुछ फ्बूल का कुछ घर्ल हुआ है, इसको आ भी तरह भी सब्सक्मित है, कुछ फूल है । यह उसको इस तरह लिखंगे कि कुछ फ्ल वो क्या है यह आपका खुल है आप देखिए उपर से क्या है अम लिखाएंगे आपको लिखाएंगे तो उपर से नीचे से उपर लिखने पर सिर्फ का परियोग करते सिरु वर फ सम को ओर्गाव नहीं करते हैं शम को कुरूप करके एक डिकाता हूँ और लिख के भी दिखाता हूं अको निसकरते ले के आप फूल-फल कहीं सी बना है कुछ फूल — फल है. कुछ फूल के आपका? फल हो गए. अब फूल और फल के बीचली लेसन हो गया, अब फूल और आम के भीचली लेसन बना आते है, दॉल का कुछ हिस्छा आम घिरा हुआ, अमिस तरह लिख सतना क कुछ फूल जो ऐ, पुछ को फूल आम है क्या है आम है इसको हम इसके बीच लेशन होगिया नीचे से अब इसके बीच लिशन निकालते हैं मतलब कुछ फ्रसित परसं च्प्रम कर दर रहा है आम है य neighboring क्या है कि दिभी आम है हो गया तो पॉइंट जो है पॉइंट हम लिखाएं कि ऊपर से नीचे कन्कुलूजन लिखने पर और सम का पर्योग होता है आज रख लिए तो आप लोग को टेंसर नहीं है क्या कि खिर बनाई है उपर से आपको क्या ध्यान रखना कि लिखना है और जब नीचे से लिखना नहीं सिर्फ क्या करना कि आपको अस्टेटमेंट दिया हुआ रहेगा यह आप लोगों को फिगर बनाना है यहां पर option दिया हुआ मतलब कौन conclusion आपका सही है कौन गलत है वो टीप मारना है सिर्फ आपको फिगर देखें तो यहां पर आप लोगों को सिखा रहा हू अगर यहां पर आप लोगों को बहुत असान होगा अगर नहीं पर सीखातने के क्ञेश़िए आप लोगों को बनाने के लिए अपलोगों समझ मे आए ज्यंवें आता हिसे लिए मैंने सुवने है की फ्टाव बेशिक दो उसके बाद णाना है रही चलते हैं आपका공े नहीं चलिए इसको आपनों को निश्कर्स तीस तरह दिया हुआ रहेगा यह भी आपनों दिखा देते हैं कि आपनों को इसे यह statement दिया हुआ यह figure बना लिए है चलिए दोस्तों आपनों को निश्कर्स में conclusion लिखता हुआ जो आपनों को इक्जाम में देखके आपनों को टिक मारना है यह आप लोग इसको नौट कर लिजिएगा आपनों को बताते हैं कि आपनों को पहला है मतलब यहां पर निश्कर्स दिया हुआ रहे हैं आप लोग का दिखा हुआ रहेगा तो दिया हुआ रहेगा आपका कर दो दिया हुआ रहेगा यह आपका चार कन्क्लूजन रहेगा तो बस आप लोगो क्या करना क्या अच्ट्रिमेंट देखना आप फिगर बनाना और चलिए यहां पर क्या लिखने पर आप नीचे लिखने पर और सब्सक्राइब होता है यहां पर बोद दिया कि सभी आम फूल है कि सभी आम फूल है कहां पर लिखने कि सभी आम जो है सभी आम फूल है आपका यहां पर देखे लिखने दिखाए हैं यहां पर सभी आम क्या आपका फूल है यहां पर इसको क्या करेंगे सही आपका हो जाएगा सही हो जाएगा इसका दूसराम क्या कि कुछ फाल जो आम नहीं यह प्रोब्हाइं कि पाजेटीव क्या बहुता है इसको पाजेटी में पाजेटीव में निगेटीव यह नहीं होता है बता है तो आपको लिखाए भी होगे जो सिलोगी जम्म को पहला कलास होँ थो उसमें आप लोगंको अनुट करवाये थैं करवार थे हैं, ते यहां पर भी क्या लिखा दिए कुछ फल जो आम नेम अहीं मतलब फोजेक्टिव अस्टेट्मेट में निगस्टिव कं स्टिव कं कलूजन नहीं होता है, ये पर पिर क्या हो गया है, ये आपका गलत हो गया, कोई full आम नहीं या, कोई फूल आम नहीं है ये भी घलत होगी आपका चोठा क्या है कि कुछ फल क्या है आम है बताया कि नीचे से ऊपर लिखने पर सम को करकते हैं और ऊपरसे नीचे लिखने पर अलों सम का कर्यों करते हैं कि कुछ फल यहां प deze पार क loves दिखना ने माल यह फिगर से बन आप बताते हैं कि कुछ फल आम है मतलब कुछ फल आम है उपर से नीचे से उपर लिखने पर सम कर्यों करते हैं यहांपर भी क्या सम है है यां पर फ्रस्ट एंड ठोर है उप्सन दिया रेका ठीक मावना है और आपको निगा जाना छाए वर रहेगा पहला इस्टेट्मेंट आप लोगों को लिखेए में दिखाया इसका फिर अगला पर चलते हैं आप दिखाते हैं दोस्तों यह आप लोगों के बीचे लिखे लाइन स्टेट्मेंट है दूसरा क्लेंट निकालते हैं तुरंते क्यों स्पुलिजन के लिखा रहें और ध्यान ने जाएक कि मैंने जो आप लोगों को लिखा है whisky तो रियल लाइप में लिजिएगा हाँ ये स्टेटमेंट जो आपको लिखा होगा उसको मानना पड़ेगा है अपनी को स्वा संग्जी प्रत नहीं होता है घलत हो जाएगा आपको मान के चलना पड़ेगा लड़की है सभी लड़का क्या अगर लड़की इस तरह बनेगा उसके बाद उसरा मात रही कि सभी लड़की जो क्या है बंदर है सभी लड़की क्या है बंदर है सभी लड़की क्या है बंदर इसके बत कि समाते सभी बंदर क्या आदमी है सभी बंदर सब्सक्राइब क्या होता है है कर दो पर से नीचे लिखने पर और संब करेंगे सम का परिव करेंगा समका तो यह लड़का क्या हो जाएगा लड़की है कि लड़क लड़की है इसके बिक में लीख लीए अब दूसरा जाद आते हैं लड़का और बंदर के representing सभी लड़का बंदर है क्यों है नंदर क्या इसके बिच में लेए इसके बिच में लेंगे इसके ले लिए है इसके और इसके बीच में लेंगे, सभी लड़का क्या हो गया, बंदर है, सभी लड़का बंदर है, तिसरा में आते हैं, लड़का लड़की हो गया, लड़का बंदर हो गया, लड़का और आदमी के बीच में, सभी लड़का क्या है, आदमी हो, सभी लड़का आदमी है, सभी लड़की क्या बंदर है सभी लड़की बंदर है इसके पाद लड़की और बंदर सभी लड़की और आदमी में सभी लड़की क्या आदमी है इसके बिच में और कपड़ियों के लिया आप बंदर के बीच में करेंगे सभी बंदर आदमी है सभी बंदर सभी बंदर आदमी है अब किया है आदमी नहीं है बंदर के लिखना वह है तो आज Кिसी के साथ नहीं होग है लीखने तो आप में कभी लिते हैं और का हो गया अपसौन का करते हैं, कुछ लड़का लड़की है, इसके बाद लड़का बंदर में, कुछ लड़का बंदर है, इसके बाद लड़का लड़की में होगी है, लड़का बंदर में होगी है, लड़का बंदर में होगी है, लड़का और आदमी में, कुछ लड़का क्या है, कुछ लड़का आदमी है यह हो गया लड़का लड़की में हो गया लड़का बंदर में हो गया लड़का और आदमी में लेंगे कुछ लड़का आदमी है कुछ लड़का आदमी है हो गया है इसके बाद लड़का में हो गया अब लड़की में आते हैं कुछ लड़की बंदर है कुछ लड़की बंदर है इसके बाद लड़की बंदर में हो गया लड़की और आदमी में है कुछ लड़की क्या है आदमी है कि लड़की में आधमी है को गया है या लड़का बंदर में लड़की ंदर में हो गया और बंदर और कुछ बंदर क्या है आदमी है कुछ बंदर आदमी है अब इधर लिखता है उधर भर गया अब इधर आप फड़ा लिख लेते हैं बंदर और आदमी हो गया उपर से नीचे पुरा हो गया complete सब के बीच में relation और समक पुरा लिख लिख लेगे नीचे से चलेंगे ऊपर की बंदर बंदर है कुछ आदमी लड़की है इसके बाद आदमी बंदर होगी है आदमी लड़की है इसके बाद आदमी बंदर होगी है आदमी लड़की होगी है इसके बाद आदमी और लड़का है कुछ आदमी लडका है कुछ आदमी लडका है। कुछ बंदर लडकी है। कुछ बंदर लड़की है, बंदर लड़की मोगिया बंदर लड़का में, कुछ बंदर लड़का है, यह हो गया, इसके बाद बंदर लड़की मोगिया बंदर लड़का मोगिया लड़की ओ लड़का में, कुछ लड़की क्या है, लड़का है, sum का relation खतम हो गया, और कुछ sum का बनेगा, द 되는 मुझा सब का relation ले लिए, लडिक के भीस्पे रिलेशन लिए लड़का कर रिलेशन लेखिंगा पुरा को अइक किसा कहा है त्य प्रौ सकता है नहीं हका निकाल सकता है निकल सकता है ऐस तना सबसाइब करते हैं और नीचे सब्सक्राइब करते हैं यह गी सब्सक्राइब कर दिया हुआ रहेगा कि यहां पे कि कोई लड़का कोई लड़का जो है लड़की नहीं है पहला दिया रहेगा दूसरा आपका दिया रहेगा कि कुछ कि लड़का आदमी है कि इसरा दिया रहेगा सभी लड़का बंदर है तो थम रहेगा सभी लड़की बंदर है इतना कारी इसतना कंकुललूजर में आपनों कोई भी चार चार को यहां पे चार उप्षाणकर और चल्मलूजर को दे का कि क्या क्या कि हो सकता है कि रहेगा पहला आदमी है निगेटिव अन्कुलूजन होता नहीं है और दुसरा क्या आपका दिया हुआ है कि कुछ लड़का आदमी है कुछ लड़का आदमी अब लेखिए कुछ लड़का जो है क्या आदमी तो होगा क्या उपर से नीचे लिखने पर सम और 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 का परियोग करते हैं तो यहां पर ाल का पर्यों किया हूद पोज्यक दिया कुछ लड़का क्या आदमी अजma देकर टीक मानना सकत मैं सभी लड़का क्या बंदर नीचे बंदर दे millionaire सभी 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 लटकी सभी लड़की ये हैं मैं है सभी लड़की यहां तो सभी लड़की यॡश्य भंदार सभी लड़की了吧 बंदल सही होज़ेगा तो 2 ,3 , 2 ,3 ,4 , आपको option दिया लेगा कि 1 ,3 ,2 ,3 ,4 , और निकलना है आप लोग conclusion इतना लिख के यहां पर पनना में रखना नहीं है आप लोग क्या करना कि statement जो दिया हो नेगा figure बनाना है और देखे conclusion को conclusion में टिक मारना और निकलना है आप लोग को मैं इसलिए यहां पर conclusion पुरा लिके दिखा दे रहा हूं सिखा दे रहा हूं ताकि आप लोग अच्छे से सीख लिएगा हां दोस्तों और एक चीज़ बदाना चाहता हूं अगर आप लोग को फीगर समझ में नहीं आएगा तो मेरा पहला वीडियो जो है इसलोगीजम का उसमें देखे हैं बहुत अच्छे सापनों को समझा है नहीं को बहुत अच्छे तरह से समझ में आएगा और कहीं भी आप लोग को इस इस लोग को बताने के लिए हमीसा त्यार रहूंगा तो चलते हैं आज कि अगर अच्छी तरह से समझ में आ गया हो तो आप लाइक कीजिएगा वीडियो को और नए लोग दो इस चैनल से जुड़े हैं उस हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा और बेल ऐकन को दबाईए बेल ऐकन को दबाने के लिए इसलिए मैं बोलता हूँ क्योंकि अगर आप बैल ऐकन को दबाते हैं तो मैं जो वीडियो जब अप्लोड करूँगा तो आप लोगों को एक से डेड़ गंड़ा पहले नोटिपिकिशन मिल जाती है और कहीं भी अगर कोई दीकत होगी तो आप आपने को प्रैक्टिस से बावागों को जिस तरह से मतलब एक्जाम में किस तरह से प्वास्चन आता उस प्वास्चन को आपने को दिखाऊंगा कि किस तरह से प्वास्चन पुछा जाता है और आज के खलास हें पर इंडव करता हूं So thank you all the best